मध्य प्रदेश सरकार ने किसानों के बिल माफ कर दिए हैं।
सरकार की तरफ से आप लोगों पर कार्रवाई की जा रही है। पहले आपको नोटिस भेजा गया और फिर प्रवीण दरेकर।
हमारे विधान परिषद के विपक्ष के नेता श्री प्रवीण दरेकर जी, इनके ऊपर सरकार जानबूझकर एक एफआईआर दाखिल करना चाहता है। ये कल ही मैंने बताया था और आज उस प्रकार का एफआईआर दाखिल हुआ है। जो हमारे यहाँ पर लेबर फेडरेशन होती है, उस लेबर फेडरेशन के वो क्यों सदस्य बने, ऐसा उनके ऊपर आरोप लगाया गया है। जबकि मुंबई बैंक में वो लेबर फेडरेशन से चुनकर नहीं आए हैं, वो अर्बन बैंक कैटेगरी से चुनकर आए हैं। और आज महाराष्ट्र में जितनी लेबर फेडरेशन है, सारी लेबर फेडरेशन के अध्यक्ष और उसके सदस्य ये अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी के लीडर है और इसमें सबसे ज़्यादा ncp के लोग हैं, शिवसेना के लोग हैं और कांग्रेस के लोग हैं। बावजूद उसके इस प्रकार की कार्रवाई हो रही है। और हमको पहले ही ये सूचित किया गया और सत्ता पक्ष के लोगों ने कहा कि अभी संजय पांडे इनको सीपी करके हमने लाया है और सीएम ऑफिस से उनको एक बड़ी लिस्ट हमने दी है और उस लिस्ट के आधार पर अभी कार्रवाई होने वाली है। उसमें पहला नाम ये प्रवीण दरेकर का है। मैं सरकार को साफ बता देना चाहता हूं, आप चाहे जितने झूठे मुकदमे हमारे ऊपर दायर कीजिए, भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलना हम बंद नहीं करेंगे।
नवाब मलिक की आज याचिका खारिज कर दी है हाई कोर्ट ने और कहा है कि जो चीजें चल रही है वो सही है।
आज माननीय हाई कोर्ट ने मंत्री श्री नवाब मलिक इनकी अर्जी खारिज कर दी है और ईडी ने जो कार्रवाई उनके ऊपर की उसको जायज ठहराया है। सरदार शाह वली खान मुंबई बम विस्फोट का आरोपी, दाऊद का गुर्गा और सलीम पटेल दूसरा दाऊद का राइट हैंड, हसीना पार्कर का राइट हैंड, इनके माध्यम से कौड़ियों के भाव जमीन खरीदकर झूठे पेपर तैयार करके और जमीन के मालिक को एक पैसा दिए बिना और हसीना पार्कर को पैसा देकर जिस प्रकार का ये व्यवहार हुआ और ये पैसा हसीना पार्कर के माध्यम से दाऊद के पास और उसके माध्यम से टेरर फंडिंग में ही जाता है, ऐसी सारी चीजें ये स्पष्टता से आने के बावजूद राज्य की सरकार अभी भी नवाब मलिक का इस्तीफा नहीं ले रही है। मेरा सवाल है सरकार को, कौन सा दबाव आपके ऊपर है? क्या दाऊद का दबाव है इसलिए नवाब मलिक का इस्तीफा नहीं लिया जा रहा है? हमारी मांग है नवाब मलिक का मंत्री पद का इस्तीफा तुरंत लिया जाए या उद्धव ठाकरे जी ने उनको तुरंत बर्खास्त करना चाहिए।
एकीकडे प्रवीण दरेकर यांना नोटीस.
देखिए, मैं ऐसा मानता हूं कि हमने पहले दिन से ये कहा था, सभी को अपनी धार्मिक आज़ादी है, लेकिन वो अपने अपने दायरे में है। शिक्षा संस्थाएं जो है, ये शिक्षा संस्थाएं ये अपने नियम से चलनी चाहिए, ये कायदे कानून से चलनी चाहिए। शिक्षा संस्थाओं में जो वहाँ का ड्रेस कोड है उसको सबको मानना पड़ेगा, उसके लिए कोई ये नहीं कह पाएगा। अगर ऐसा अनुशासन नहीं रखा तो कल कोई कहेगा मिलिट्री में भी जाकर कि मेरे धर्म में ये नहीं बैठता इसलिए मैं मिलिट्री के रूल्स में नहीं रहूँगा। ऐसा नहीं हो सकता है। नियम कायदे कानून अपनी जगह है, धार्मिक स्वतंत्रता अपनी जगह है। और मुझे ऐसा लगता है कि एक बड़ा स्पष्ट निर्णय आज हाई कोर्ट ने दिया हुआ है और अब इसके बाद इस प्रकार के विवाद करने वालों ने चुप बैठना चाहिए।
सर, मध्य प्रदेश सरकार ने किसानों के जो बिल है, किसानों के जो बिजली के बिल है, मध्य प्रदेश सरकार ने माफ कर दी है।
मुझे इस बात का बहुत संतोष है कि मध्य प्रदेश की सरकार ने किसानों के बिजली के बिल स्वयं भरने का फैसला किया और उसके लिए 6500 करोड़ रुपया ये सरकार ने दिया है। हम मांग करते हैं महाराष्ट्र की सरकार भी हमारे किसानों का कनेक्शन काटना बंद करे और इसी प्रकार से महाराष्ट्र सरकार भी उनका पैसा दे।